भारत देश को कैसे मिला भारत नाम? दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र के अलावा और भी हुए हैं भरत। भारत को आज Hindustan, इंडिया आदि नामों से भी जाना जाता है, परंतु इन सब में भारत ही एक ऐसा नाम है जो सबसे प्राचीन है। इसका वर्णन शास्त्र में भी मिलता है। भारत के अलावा प्राचीन काल में अन्य नाम भी प्रचलित हैं। आइए जानते हैं देश का भारत नाम कैसे मिला और साथ ही जानते हैं अन्य नामों का इतिहास। प्राचीन काल से भारत के अलग अलग नाम रहे हैं, जैसे जम्बूद्वीप, भारतखंड, हिमवर्ष, अजनाभवर्ष, भारतवर्ष, आर्यवर्त, हिंद, Hindustan और इंडिया। मगर इन सभी नामों में से भारत सबसे ज़्यादा लोकमान्य और प्रचलित रहा है। इस नाम के पीछे की कई कथाएँ मिलती हैं, लेकिन भारत को भारत नाम मिलने की सबसे लोकप्रिय कहानी राजा भरत से जुड़ी है, जो राजा दुष्यंत और शकुंतला के पुत्र थे। महाभारत के वर्णन में मिलता है कि महर्षि विश्वामित्र, जो सप्तऋषियों में से एक हैं, और अप्सरा मेनका की बेटी शकुंतला थी। शकुंतला का गंधर्व विवाह राजा दुष्यंत के साथ हुआ। इन दोनों के पुत्र भरत हुए। ऋषि कण्व ने भरत को आशीर्वाद दिया कि भारत आगे चलकर एक चक्रवर्ती सम्राट बनेंगे। ऋषि के आशीर्वाद के अनुसार आगे चलकर भरत एक चक्रवर्ती सम्राट हुए और उन्हीं के नाम पर भूखंड का नाम भारतवर्ष पड़ा। राजा भरत महाभारत में वर्णित सोलह सर्वश्रेष्ठ राजाओं में से एक हैं, लेकिन अन्य कथाओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि भरत नाम के और भी राजा भारत भूमि पर हुए हैं, जिनके नाम पर भारत को नाम मिला। आइए जानते हैं अन्य राजाओं की कहानी। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी निवेदन है, यदि आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। देश का भारत नाम पड़ने के पीछे कई अन्य मान्यताएं हैं, जिसके अनुसार स्वयंभू राजा मनु के वंशज ऋषभदेव हैं। उनके पुत्र का नाम भरत था। ऋषभदेव मनु की पांचवी पीढ़ी है। उनके दो पुत्र थे, भरत और बाहुबली। बाहुबली के वैराग्य प्राप्त करने के बाद ऋषभदेव ने भरत को राजपाट सौंपा। ऐसा माना जाता है कि ऋषभदेव के पुत्र के नाम पर भारत को नाम मिला। इसका वर्णन श्रीमद् भागवत गीता और जैन ग्रंथों में भी मिलता है। एक और अन्य कथा के अनुसार राजा दशरथ के चार पुत्र थे, जिसमें से एक राजा भरत हुए, जो राजा दशरथ और कैकेयी के दूसरे पुत्र थे। जब राम जी को चौदह वर्ष का वनवास मिला तो इस दौरान भरत ने ही सारा राजपाट संभाला। इस दौरान उन्होंने राज का विस्तार किया, इसलिए यह भी माना जाता है कि उन्हीं के नाम पर देश का नाम भारत पड़ा। चलिए देश के कुछ अन्य नाम और उसके अर्थ बताते हैं। जम्बूद्वीप, संस्कृत भाषा में जम्बूद्वीप का अर्थ होता है जिस भूमि पर जम्बू के पेड़ उगते हों।
जम्बूद्वीप शब्द का प्रयोग चक्रवर्ती अशोक सम्राट के साम्राज्य के दौरान किया जाता था, जिसका प्रमाण इतिहास में मिलता है। आर्यव्रत। आर्यव्रत का शाब्दिक अर्थ होता है शेष जनों का निवास स्थान। कहा जाता है कि आर्य भारत के मूल निवासी थे। वह समुद्री रास्तों के जरिए भारत पहुंचे और आर्य द्वारा इस देश को बसाया गया था। इसी वजह से इस देश को आर्यव्रत या आर्यों की भूमि कहा गया। हिमवर्ष। हिमालय जो भारत की पहचान है, उसी के नाम पर भारत को हिमवर्ष कहा जाता था। वायु पुराण में भी इस बात का प्रमाण मिलता है कि भारतवर्ष नाम से पहले देश का नाम हिमवर्ष था।